करनाटक विधानसभा चुनाफ के लिए चुनावायोग ने मंगलवार को तारीखों का एलान कर दिया इस विधानसभा चुनाफ को कॉंग्रस और बीजेपी के लिए राजनीतिक तौर पर बेहद एहम माना जा रहा है पिशले कुछ साल में कई विधानसभा चुनाव हारने के बाद करनाटक ही एक मात्र बड़ा राज्य है जहां कॉंग्रस सत्ता पर काबिज है करनाटक को जीतने के लिए बीजेपी का प्लान क्या है ये बता रहे हैं गोनियू समवादाता रामनमंगई चुनावयोग ने आज करनाटक चुनाव की घुशना कर दी है लेकिन इससे पहले ही जो राजनेती गहमा गाईमी की बड़ गए थी करनाटक चुनाओं की जो आहट थी उससे पहले ही जो पार्टिया है बारते जंदा पार्टी कॉंग्रिस करनाटक को लेकर काफी गंबीर थी क्योंकि कॉंग्रिस नहीं चाहती कि एक बड़ा राजी उसके हाथ से फिसल जाए करनाटक भी भारते जंदा पार्टी के लिए चुनाओती का सबब बना हुआ है दक्षण में एक राज्य है जहां भारते जंदा पार्टी की सत्ता रही है और अब ये यूरप्पा को लेकर मुख्यमंत्य का चेहरा बनाकर वो इस बार भी जीत हासिल करना चाहते हैं लेकिन कर बेटी चेतर है वहां राजल घंदी ने अपने दोरे भी की यहां की जमीनी हटानी की कोशिश की लेकिन वहां बीजेपी का दब-दबार रहा है पहले से बेंगलूर शहन की बात करें तो बात ब् juda कि बंहोंसा तुरियों नहें ठीक कर्णाह से लेकर लेकर घंठा के लिए एक तरफा वोट माना जाता था तो अब किस तरह से वो इस पूरे मुद्दे को लेके जाती है आगे किस तरह से लिंगायद समधाय के वोट पंग को पचा पाती है वो देखना होगा साथ जीएडी एस और बीएस पी का जो गड़ बंदन है वो देखना होगा कितना असरदार रहता है इस पूरे चुनाव में दोनों पार्टियों को कॉंग्रेस भारती जंदा पार्टी को किस तरह से ठकर देता है प्राश्ट्री अद और मंतिन रेंडर मोदमुई हो या फिर राहूल गांदी वो लगातार दौरे कर रहे हैं और जीत हासिल करके जीत हासिल करने की कोशिश में हैं रफीक के साथ रमनमगाई गो न्यूस दिल लिए